हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं doctor Sim Prajapati UP from Nepal border से अपने youtubechannel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप ये जो देख रहे हैं ये घनेरी का पौधा है। ये एक तरह की जो है झाड़ी होती है। इसमें जो है पीले पीले फूल लगते हैं और कई तरह के इसमें फूल लगते हैं, ठीक है। इसके फल जो है छोटे छोटे होते हैं। ये सड़कों के किनारे, खेतों में, ठीक है, आसानी से आपको मिल जाएगा। ये बहुत ही जो है अद्भुत जड़ी बूटी है, बहुत से बीमारियों में इसका लाभ होता है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम सब कुछ आपको बताएंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें, एक एक बात को ध्यान से सुने, ताकि कुछ भी पूछने की ज़रूरत ना पड़े, ठीक है। जानकारी अगर हमारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, ठीक है। हमारे पेज को follow करें और हमारे youtubechannel को भी subscribe करें। हमारे youtubechannel पर जो है आपको हर तरह की वीडियो मिल जाएगी, कोई भी प्रॉब्लम हो हर तरह के घरेलू नुस्खे आपको मिल जाएंगे। तो हमारे पेज पर youtubechannel का भी लिंक है, हमारे चैनल को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं ताकि हर नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। हमारे पेज को follow करें और जितना हो सके दोस्तों वीडियो को जो है शेयर करें। आपका एक शेयर किसी का भी भला कर सकता है, ठीक है। वीडियो को लाइक करें। तो दोस्तों चलिए हम बात करते हैं घनेरी के पौधे के बारे में। दोस्तों अगर आपको कहीं फोड़ा फुंसी हो जाता है, घाव हो जाता है, तो इसके पत्तों को जो है पीस करके पेस्ट बनाकर आप इसका जो है लेप कर सकते हो। इससे जो है आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा, घाव भर जाएगा आपका, ठीक है। अगर आपको सर्दी जुकाम हुआ है तो इसके पत्तों का जो है काढ़ा पी सकते हो, बहुत अच्छा रिजल्ट देगा, ठीक है। अगर आपको सर दर्द है तो सर दर्द में इसके पत्तों को रगड़ करके इसको जो है आप सूंघ सकते हो, ठीक है, या पेस्ट बनाकर अपने सर पे लेप कर सकते हो। कैसा भी माइग्रेन हो, सर दर्द हो, तुरंत जो है आराम होता है, ठीक है। इसके पत्तों को सूंघने से भी जो है सर दर्द गायब हो जाता है। दोस्तों इसके जो है बहुत ही अनगिनत फ़ायदे हैं और पूरा अगर हम बताने लगे तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी, ठीक है। और ये आपको बहुत ही आसानी से मिलने वाली जड़ी बूटी है, आपको हर जगह अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है।
और एक बीमारी में और इसको जो है आप बहुत ही अच्छे तरीके से इसका इस्तेमाल कर सकते हो और बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका, ठीक है। अगर आपको कहीं भी सफ़ेद दाग की प्रॉब्लम हो गई है, सफ़ेद दाग हो गया है, तो सफ़ेद दाग में भी ये बहुत बढ़िया काम करता है, ठीक है। सफ़ेद दाग में आपको क्या करना है, इसके जो है पत्तों का और इसके जो है फलों का रस, कुछ पत्ते ले लें, उनको जो है साफ़ कर लें अच्छे से, फलों को भी अच्छे से साफ़ कर लें और किसी जो है खलबट्टे में इनको कूट करके उसका जो है रस निकाल लें, ठीक है। और रस निकालने के बाद उसमें जो है आप थोड़ा सा उसमें नारियल का तेल जो है मिक्स कर लें और इसको जो है कॉटन की सहायता से जहाँ भी आपको सफ़ेद दाग हुआ है उस पर जो है अप्लाई करें, ठीक है। कम से कम चालीस दिन पचास दिन तक इसका आप जो है इस्तेमाल करें, आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपका सफ़ेद दाग का जो है रंग वो बदलने लगेगा, ठीक है। और एक टाइम ऐसा भी आएगा कि आपका सफ़ेद दाग जो है एकदम ठीक हो जाएगा। दोस्तों सफ़ेद दाग वही ठीक होगा जिनका कहीं है, ठीक है। जैसे मान लीजिए कहीं हाथ में है थोड़ा सा, या चेहरे पे कहीं थोड़ा सा हो गया है, पैर में कहीं थोड़ा सा हो गया है, वो सही हो जाएगा। अब कहो कि जिसकी पूरी बॉडी ही एकदम सफ़ेद हो गई है तो वो सही नहीं होगा, ठीक है। तो हालांकि ट्राई कोई भी कर सकता है, ट्राई करने में क्या है, कोई पैसा तो लगना नहीं है, ठीक है। ये झाड़ है, कहीं भी आपको आसानी से मिल जाएगा, बहुत ही आराम से, कोई पैसा तो लगेगा नहीं, तो ट्राई कर सकता है कोई भी। लेकिन जहाँ तक मेरा ख्याल है कि मतलब जो थोड़े थोड़े हैं वो सफ़ेद दाग इससे ठीक हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर पूरी बॉडी सफ़ेद हो गई है तो वो सही नहीं होगा, ठीक है। ट्राई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी जानकारी जो मैंने आपको शेयर किया। इसके और भी बहुत से नाम हैं, घनेरी है, रायमुनिया, ले, लेटिना इसको कहते हैं इंग्लिश में, ठीक है। और कई इसके नाम हैं, आप चाहो तो गूगल पर सर्च भी कर सकते हो इसको, ठीक है। अग्निमंथ भी कहते हैं इसको। आपके यहाँ क्या कहते हैं आप चाहो तो कमेंट करके हमको बता सकते हो, ठीक है। लेकिन मुख्य जो है घनेरी के नाम से ही जानते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये थी छोटी सी जानकारी जो मैंने आपको शेयर किया। जानकारी कैसी लगी? अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। शेयर तो दोस्तों ज़रूर करें, आपका एक शेयर किसी का भी भला कर सकता है। और अगर आपको सेक्स में किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम है, जैसे लिंग टेढ़ा है, छोटा है, पतला है, सेक्स टाइमिंग की कमी है, पेशाब में धात जाता है, लिंग खड़ा नहीं होता है, सेक्स टाइमिंग एकदम जीरो है, तो आप हमारे यहाँ से दवा मंगा सकते हैं। वीडियो में हमारा व्हाट्सअप नंबर है, हमारे नंबर पर मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।